नमस्ते। Music Production course को लेके आपके मन में बहुत सारे सवाल होते हैं, लाइक कौन ज्वाइन कर सकता है, म्यूजिक प्रोडक्शन में क्या-क्या सिखाया जाता है, करियर की क्या संभावनाएं हैं, टाइम कितना लग जाएगा, इस कोर्स के फ़ी कितने होंगे, इस तरह के सवाल आपके मन में आते रहते हैं। तो मैं इन्हीं चीज़ों पे डिस्कस करने वाला हूं। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि इस कोर्स के लिए कौन ज्वाइन कर सकता है। इस कोर्स के लिए कोई भी ज्वाइन कर सकता है, बस आपके पास म्यूज़िक के प्रति पैशन होना चाहिए। अब बात आती है कि इस कोर्स में सिखाया क्या जाता है। अगर आप Music Production के लिए ज्वाइन करते हैं कहीं पर भी, तो आपको क्या-क्या सिखाया जाएगा। Music Production में जो सिखाया जाता है, music theory, composition, arranging, editing, recording, mixing and mastering. Music theory में हम सीखते हैं नोट, स्केल, कॉर्ड प्रोग्रेशन के बारे में, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं हम सीखते हैं Music theory में। एंड जितना आपका Music theory स्ट्रांग रहेगा उतना ही आप बेहतरीन काम कर पाएंगे। Music Production course में जो हमारा मेन फोकस होता है कि हम किस तरह से किसी गाने को लेकर कंप्लीट म्यूजिक बनाएं, लाइक मेलोडी कैसे बनाएं, कॉर्ड कैसे बनाएं, बेस लाइन कैसे बनाएं, और भी बहुत सारे एलिमेंट्स होते हैं जिसको हम ऐड करते हैं। एंड रिदम प्रोग्रामिंग कैसे करें, मिक्स कैसे करें। बहुत सारे लोग हैं जो कीबोर्ड प्ले करना नहीं जानते। इस केस में आप पियानो रोल के द्वारा म्यूजिक बना सकते हैं। यदि आप चाहते हैं मीडी या कीबोर्ड से भी म्यूजिक कंपोज करना, तो आप रोज प्रैक्टिस करते रहिए मीडी या कीबोर्ड के ऊपर। आने वाले दिनों में आप कीबोर्ड या मीडी बजाना सीख जाएंगे। इससे क्या होगा, आपको म्यूजिक बनाने में और भी आसानी होगी। अब बात करते हैं इस कोर्स का ड्यूरेशन कितना होता है एंड फी के बारे में। तो देखिए, इसका जो कोर्स का ड्यूरेशन होता है तीन महीने, चार, छः, मैक्सिमम साल भर हो सकता है। बट यहाँ टाइम से मतलब नहीं है। यहाँ पर मतलब ये है कि जब आप ज्वाइन करते हैं तो आप क्या होते हैं, लेवल वन के होते हैं, मतलब बिगनर लेवल के होते हैं, ठीक है। तो आप जहां भी ज्वाइन करिए कम से कम इतना ज़रूर एक बार कंफर्म कर लीजिए कि कोर्स के बाद, मान लीजिए आपके कोर्स का ड्यूरेशन तीन महीने का है, तीन महीने के बाद अगर कोई दिक्कत आपको आती है तो क्या सपोर्ट मिलेगा उस संस्था से जहां पे आपने सीखा था, राइट। ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि तीन महीने बाद आपको कोई डाउट नहीं आएगी। आप बिगनर होते हैं, आपको लॉन्ग टाइम सपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है। यहाँ पे धीरे धीरे प्रैक्टिस करते हैं तो आप एल टू लेवल पे पहुँचते हैं, मतलब इंटरमीडिएट लेवल पे, और काफ़ी दिन लग जाते हैं आपको एक प्रो लेवल पे आने में, ठीक है। तो इस लेवल पे आने के लिए आपको काफ़ी मेहनत करनी होगी। अब बात करते हैं फीस के बारे में। जो मिनिमम है वो स्टार्टिंग बीस से पच्चीस हज़ार तक आप कह सकते हैं, और मैक्सिमम इसका जो फीस है वो लाख रुपए तक भी जा सकता है। तो अलग-अलग संस्थाएं हैं, अपने मैनेजमेंट को देखते हुए उन्होंने अपना एक पर्टिकुलर फीस रखा हुआ है। अब आप ये देखिए कि आपका बजट कितना है और आप किस लेवल का Music Production सीखना चाहते हैं।
आप अपने रिक्वायरमेंट को देखिए, आपका रिक्वायरमेंट क्या है, आप किस लेवल का प्रोडक्शन सीखना चाहते हैं और आपके लिए कौन सी संस्था सही है जो आपके रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर पाए। देखिए, म्यूजिक के अलग अलग जॉनर है, जैसे रॉक है, पॉप म्यूजिक है, हिप हॉप है, इलेक्ट्रॉनिक म्यूजिक है, ठीक है, बहुत सारे ऐसे जॉनर हैं, रैप सॉन्ग है। अब आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि भाई क्या मुझे अगर हिप हॉप सीखना है तो हिप हॉप वाले के पास जाना पड़ेगा, पंजाबी सीखना है तो जो पंजाबी सिखा रहा हो उसके पास जाना पड़ेगा, रैप सॉन्ग के लिए कहीं और जाना पड़ेगा, भोजपुरी सीखना है तो अलग जाना पड़ेगा, हरियाणवी सीखना है तो कहीं और जाना पड़ेगा। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैं आपको बता दूं कि देखिए, आप जब Music Production के लिए कहीं भी ज्वाइन करते हैं तो डिफरेंट टाइप के गानों के ऊपर म्यूजिक कंपोजिशन सिखाया जाता है, राइट। अगर आपने दो तीन तरह का भी सीख लिया ना, तो आप जब प्रैक्टिस करने लगते हैं तो आपके अंदर एक सेंस डेवलप होने लगता है। अगर मान लीजिए आपको सैड सॉन्ग करनी है तो आप सैड सॉन्ग सुनिए तो आपको पता लगने लगेगा कि इंस्ट्रूमेंट में इसमें क्या-क्या लगाया गया है, लाइक स्ट्रिंग है, वायलिन है, और भी बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। फिर आप सुन के पता लगा सकते हैं कि इसके रिदम सेक्शन में क्या-क्या लगा हुआ है, किस तरह के एलिमेंट्स लगे हुए हैं। इस तरह से धीरे-धीरे आप हर तरह के गानों को कंपोज करना सीख जाते हैं। तो अब बात करते हैं कि इसमें किस तरह की करियर की संभावनाएं हैं। तो आप सबसे पहले तो अपना खुद का स्टूडियो सेटअप कर सकते हैं और दूसरी की आप एज अ कंपोजर काम कर सकते हैं, और भी बहुत सारी संभावनाएं हैं। तो इस वीडियो को बनाने का मेरा पर्पस ये था कि जो लोग Music Production सीखना चाहते हैं या करियर बनाना चाहते हैं उनको मैं थोड़ी बहुत गाइड कर पाऊँ। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much.